तो चलिए अब डिस्कस करते हैं प्रॉफित एलगोज से मॉडल 2 टेखे एंग ग्जाम्पल वन क्या है ए वाच वस सोल एलगोज ऑफ नाइपरसेंट इस अब्सक्राइब एलगोज प्रॉज़ वस अब्सक्राइब के दिए गया है कि इसी वाच को सेल किया गया था 9% लॉज़ पर और अब्सर्वेशन ये था कि अगर इसका सेलिंग प्राइस 420 रूपीज अगर इसका सेलिंग प्राइस 420 ज्यादा हो तब प्रॉफिट होगा 5% एक्शली हमने लॉज़ पर बिचाहिए 9% लॉज़ पे लेगे अगर प्राइस इंक्रीज करते हैं 420 रूपीज से तो प्रॉफिट होगा 5% और हमें ये चेक करना है कि एक्शल सेलिंग प्राइस कितना था इस वाच कर तो देखते हैं से कैसे सॉल्फ करेंगे परसंटीज इसके पांस प्रॉज़ करेंगे लोज, प्रॉफेट, स adalah हम परसं कर सकते हैं परसंक्रेज अफों टाइस सो ओस्तों सब्सक्राण करा सुच्रों को सब्रॉज ज़िए व्यां RAFक प्रॉज इस प्रॉट्य परउफिए से इंड्रीज क्या जए तब प्रॉफिट होगा 5 परे लिड अगर प्रॉफिटर को पा 5% loss में हम minus लेंगे profit में plus लेंगे तो profit अगर 5% है तो selling price S-डाश मान लेते हैं कितना होगा 100 plus 5% 105% राइट बेसिकली हम यह जाने दें कि initial selling price था 91% of cost price और जो new selling price है यह है 105% of cost price 91% of cost price और यह 105% of cost price अब अगर आप observe करें इन दोनों selling prices में 420 rupees का difference राइट जो new selling price है S-डाश यह होगा initial selling price plus 420 क्योंकि question में दिया गया था हम selling price को 420 से increase कर रहे है that's it अब हम क्या करेंगे S-डाश है 105% 105% is equal to S की value कितनी है 91% plus 420 इस एगर आप simplify करे 105% minus 91% कितना होगा 14% 14% is equal to 450 सि भ्यान रहे इस पर्टिक्लर टॉपिक में जो भी percentages होंगे वो सारे cost price पर ही based होगी तो यह 14% of cost price 14% of cost price कितना होगा 420 अब हमें क्या मेशर करना है actual selling price of the watch actual selling price of the watch यहने S S की value कितनी है 91% 91% of cost price that's it अगर 14% 420 हो तो 91% कितना होगा हमें cross multiply करके इसे solve करना है एक single important point जो आपको धिया में रहना है कि जो 420 question में दिया गया है इसका percentage equivalent किया है जैसे हमें मेशर किया 14% होगा 420 होगा 420 अगर 14% 420 हो तो requirement है 91% हो यह कितना हो cross multiply दरेंगे यह से solve करना है right so the actual selling price है S यह हो जाएगा 91 into 420 divided by 14 14 यहाँ पर cancel होगा 30 times 91 into 30 so यह हो जाएगा 273 into 10 273 so उनके सकते हैं कि actual selling price of the watch is 2730 और question और भी कई तरीवे में पूचे जा सकते है right जैसे अगर मान ने पूचा जाए what is the new selling price of the watch new selling price of the watch कितना है 105 percent तब हम क्या करेंगे 14 percent is 420 105 percent is equal to what या फिर पूचा जा सकता है what is the cost price of the watch what is the cost price हम जानते हैं कि cost price हमेशा 100 percent consider करना होता है so अगर 14 percent is 420 100 percent is equal to what right या फिर पूच लेके what is the profit made in the new case profit कितना है 5 percent so 14 percent is 420 5 percent is equal to what what was the loss made by selling the watch initially 9 percent lost so 14 percent is 420 9 percent is equal to what right so basically चाहे कोई भी question पुचा जाए हमें स्रिफ इतना ही करना है कि दी गए वाल्यू 420 का percentage equal है निकाल लेंगे और इसके basis पर हम जो भी requirement है से calculate कर सकते हैं cross multiplication करें तो ऐसे हम सॉल्फ करेंगे profit and loss के ये exam चलिए अब डिसकस करता है model 2 से एक और example question है Raveen sold an article for rupees 1170 at a profit of 30 percent what should be the selling price if the desired profit is 40 percent तो बहुत ही simple सा question है Raveen ये किसी article को 1170 rupees में बेचा है और profit था 30 percent हमें ये चेक करना है कि अगर इसका desired profit 40 percent हो यानि अगर वो 40 percent profit बनाना चाहता है तो selling price क्या बना चाहिए So question बहुत ही simple है लेकिन अगर आप percentage इसका concept follow ना करें तो ये lengthy हो सकता है इसका solution lengthy हो सकता है January क्या करेंगे इसमें Selling price दिया गया है 1170 क्या है Selling price और profit भी दिया गया है तो जब हमें Selling price और profit percentage ये दोनों पता हो हम इसमें से cost price calculate कर सकते हैं तो हमने cost price calculate किया अब हमें पता है कि profit 40% होना चाहिए तो इन दोनों को लेकर हम new selling price calculate कर सकते हैं जो नया selling price S' है उसे हम calculate कर सकते हैं ये होगा regular method इस question को solve करने का जो की लगवाग सभी students follow करें लेकिन इसे smart method में solve करने के लिए आपको percentages के concept use करने होगे जैसे हमने previous question में भी किया था first example में वहाँ पर भी हमने cost price बिल्कुल भी calculate नहीं किया जो की traditional method में actually किया जाता है हमने directly percent wages use किये और question को cross multiplication use करके solve किया था तो यहाँ पर भी वही तरहेंगे see अगर profit 30% हो तो selling price कितना होगा 130% right 100% plus 30% 130% 130% 130% not cost price और यह 130% का equivalent question में दिया गया है 1170 rupees सेलिंग प्राइज है 1170 हम जान देंगी selling price होता है 100% plus profit percent कि profit 30% है 100 plus 30 130% हो जाएगा 1170 अब हमें क्या चेकर है what should be the selling price if the desired profit is 40% अगर आप 40% profit बनाना चाहते हैं selling price कितना होना चाहिए 100 plus 40 140% 140% क्या बस एक ही step है आपको इसे cross multiply करके simplify करना है question को answer करने के 130% दिया लिया है 140% हमें calculate करना है important observation यहां पर यह है कि हम cost price calculate नहीं कर रहे cost price क्या होता है cost price को हम 100 percentage इस method में आपने देखा कि हम पहले cost price calculate करते हैं और फिर दिये गए profit को use करके new selling price calculate करें लेकिन यहां पर आप directly new selling price है S' उसे calculate करना है बिना 100 percentage evaluate कि right so shift cross multiply करना है so new selling price S' होगा 140 into 1170 divided by 130 right अगर आप simplify करे 130 into 9 times होगा 1170 और 13 into 9 होता है 170 9 into 140 right 9 into 140 900 plus 360 1260 तो इस question का answer होगा 1260 rupees याने जो new selling price है वह होगा 1260 अगर आप 40% profit desire करते हैं तो जैसे आपने देखा example 1 और example 2 में बिना traditional method use किये specially बिना cost price calculate किये हम इन questions को answer कर सकते हैं percentage equivalent का concept use करते हैं is probably easily熟क तो easily or quickly solve कसके niż